हैंस्टर कॉंबेट डेली कॉंबो कार्ट्स 10 जुलाई 11 जुलाई 2024 दोस्तों आप यहां पे देख सकते हैं कि यहां पे फिर से टाइमिंग आ चुका है ग्रीन टिक हट चुका है यहने कि निव कार्ट्स आ चुका है आप अपलाई कर जकते हैं तो इसके लिए आपको डेली क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद जैसे ही आप तीनों कार्ट यहां पे एड़ किजेगा आपको 50 लाग कोईंस यहनी की 5 मिलियन कोईंस आपके कोईंस में एड़ हो जाएंगे ठीक है अब चलिए आपको फटा फट बताते हैं फरस्ट कार्ड के लिए आपको आपको आप स्पेशल पर क्लिक कर दिये इसके बाद कि इसके बाद आपको यह मिलेगा आपको यह पिलेगा तो my cards में या फिर new cards में ठीक है new cards पे आप click किजेगा तो यहाँ पे या फिर यहाँ पे आपको इसके नीचे तुरंत ऐसा card पूरा 14 वाला card semi final England versus Netherlands का मिल जाएगा तो आप go ahead पे click करके claim कर लिजेगा ठीक है वो हो गया first card अब है second card second card के लिए आपको market में जाना है चलिए है market पे हम click कर देते हैं और यहाँ पे आपको ढूनना है margin trading गुना 30 ठीक है यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने थोरा scroll करके नीचे किया तो है margin trading गुना 30 और यह lock है इसे हमें unlock करना है तो unlock करने के लिए क्या करना होग लिगल opinion level six लिगल opinion को level 6 करना है और लिगल opinion ढुनने के लिए आपको क्या करना है यह market के बगल में legal का जो option अपको उसपे क्लिक करते हैं ठीक है और यहाँ पे उपर से नीचे ही आपको यहाँ पे legal opinion का option दिख जाएगा ठीक है इसे हमें level 6 करना है यानि 6 बार buy करना है चलिए हम इस पे click करेंगे 1 2 3 4 5 और हो गया यहाँ पे 6 ठीक है यह legal opinion level 6 मैंने कर दिया है ठीक है अब हम वापस markets में जाएंगे और उसके बाद हम margin trading गुना 30 जो है वहाँ पे आ जाएंगे और मैंने legal opinion को level 6 तक कर लिया था तो यह इसलिए यह unlock हो चुका है अब हम इसे इस पे click करके claim कर सकते हैं आपको भी इस तरह से click कर देना है और go ahead पे click करना है यह claim हो जाएगा तो second cards यानि कि आप claim कर लिया है ठीक है अब बच गया सिर्फ एक cards तो वो भी आज का बहुत hard होने वाला है session आप देखते रहे हैं दो card मैंने acceptable लिया ठीक है अब हम कहीं पे click करेंगे यह ठीक है अब है third card हमें claim करना है तो third card claim करने के लिए आपको बेब 3 पे आना है ठीक है चलिए हम बेब 3 पे आ गए बेब 3 पे आने के बाद आपको आज का ये third card है और एक अल ठीक है लेकिन यहाँ पे ये भी lock है और इसे open करने के लिए बेब 3 integration को level 5 करना होगा ठीक है बेब 3 integration को level 5 करना होगा तो अब हमें बेब 3 integration को ढुनना है और उसे level 5 करना है तो उसके लि यहां पर आप देख सकते हैं मार्केट्स में आजना है सबसे नीचे आने के बाल मेरे में यहां पर है ठीक है इसे लेवल फाइब करना है लेकिन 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 यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह भी लॉक है और यह बोल रहा है कि एंटी मनी लॉंडरिंग है जो आपको लेवल एट करना है ठीक है एंटी मनी लॉंडरिंग ठीक है तो आप हमें एंटी मनी लॉंडरिंग ढूनना होगा ठीक है तो इसके लिए करना है आपको फिर लीगल में जाना है ठीक है लीगल वाले ओप्शन में चले आना है लीगल में आने के वाल यहाँ पर एंटी मनी लॉंडरिंग था उसे लेवल एट करना है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एंटी मनी लॉंडरिंग आ गया है और इसे हमें लेवल एट करना ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं लेवल भी जीरो है तो चलिए हम पटापट एट बार इसे बाई करना ठीक है एंटी मनी लॉंडरिंग सेकेंड लेवल थार्ड फॉर्थ लेवल शीक्स लेवल सेवन और लेवल ठीक है मैंने एंटी मनी लॉंडरिंग को लेवल एट में कर लिया ठीक है अब हम वापस वहीं पर जाएंगे हम जाएंगे मार्केट्स में मार्केट्स में और उसके बाद यहाँ पे बेव 3 integration जो unlock था इसे हमें unlock करना था ठीक है यह unlock हो चुका है अब हम क्या करेंगे कि वो पहले बता चुका है कि बेव थिरी इंटीग्रेशन जो है वो अनलोक होने के लिए और एकल और एकल जो अनलोक होने के लिए इसको लेवल 5 करना होगा ठीक है आपको आज अच्छे से विडियो देखना होगा तब ही आप कर पाईएगा चलिए यह 1 हो गया यह 2 हो गया यह 3 हो गया यह 4 हो गया अभी इसे करना है लेवल 5 लेकिन इसे पहले आपको इसे बात बताते हैं कि हमें और एकल जो था वो वाई करना था ठीक है तो उसके लिए हमको बेव थिरी में आना था और यहाँ पर और एकल जो अभी आप देख सकते हैं, मैंने वहाँ level complete नहीं किया है, तो यह lock है, तो अब हम क्या करते हैं, हम फिर से वहीं पे जाते हैं, और फिर इसे level 5 कर देते हैं, ठीक है, मैंने एक वर और click किया, और यहाँ पे, मैंने go ahead पे click किया, यहाँ पे हो ही जाएगा, babe 3 integration level 5, और जब य task को वह complete कर दिया, तो यहाँ पे oracle है, जो unlock हो चुका है, और यहाँ पे हम buy कर सकते हैं, ठीक है, हम इस पे click करेंगे, go ahead पे click करेंगे, यहाँ पे रोकिष्ट पर सेचिंग, और यहाँ पे तिसरा card भी done हो गया है, तिसरा card done होने होते हैं, यहाँ पे great job, take the price, 50,000,000,000,000,000, points, यहाँ पे claim हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे मैंने click कर दिया, आप देख सकते हैं, good job, see you, यहाँ पे claim हो चुका है, और यहाँ पे मुझे मिल चुका है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा points बढ़ गया, और यहाँ पे आप देख सकते हैं, कि daily combo यह इमीद करते हैं यह विडियो आपको पसंद आया होगा तो लाक कर दिजे चैनल सब्सक्राइब कर दिजे और अगर आफ rusty यह कंपलीट कर ले थे तो में अच्छा लगता है तो लाइक कर दोस्तों थैंक यू